हेलो दोस्तों, प्रेगनेंसी में हीटिंग पैड का उपयोग करना गर्भबत्य महिला के लिए भाइदेमंद है या नुक्सान दे। आज में इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी देने जा रही हूँ क्योंकि अक्सर महिलाएं सर्दियों में हेटिंग पैड का इस्तेमाल करती हैं। प्रेगनेंसी की दूसरी और तीसरी तिमाही में महिलाओं को हाथ पैरों में अक्सर दर्द रहता है। इसके अलाबा कुछ महिलाओं को पीठ और पैल्बिक एरिया में भी दर्द की समस्या रहती है। दर असल गर्भावस्था की दूसरी तिमाही में भूरून का आकार तेजी से बढ़ रहा होता है। जिसकी वजह से महिलाओं के पैर पर दबा परता है। इस समस्या को कम करने के लिए महिलाओं को होट टब बात लेने की सलाथ में चाहती है। जबकि कुछ महिलाओं इस समय पीठ के निचले हिसे में होने वाले दर्द को कम करने के लिए हिटिंग पैट का इस्तेमाल करती है। गर्म पाने से पीठ की सिकाई करने से महिलाओं को दर्द में अराम मिलता है। लेकिन कई बार महिलाओं के मन में यह प्रस्ण उठता है कि क्या हिटिंग पैट इस समय इस्तेमाल करना सुरक्षित है या भी नहीं। तो आज में इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी देने जा रही हूँ। हीट थेरेपी का उप्योग पीठ दर्द, मानस्पेशियों में दर्द और जोडों के अकड़न को कम करने के लिए किया जाता है। इसमें हीटेड जैल पैक, इलेक्टिक हिटिंग पैड और हीट रैप के उप्योग से बलड सर्कूलेशन को बहतर बनाने में मदद मिलती है। साथ ही इससे डैमेज टीशू का रिपेर किया जाता है। प्रेगनेंसी में मानस्पेशियों और पेल्बिक एरिये में होने बाले दर्द को दूर करने के लिए महिलाएं, पीठ और कूले पर दवाब महसूस करती है। इसली लेगामेज पेल को दूर करने के लिए हिठ्टिंग पैड का भूरब किया जाता है, और ड़्द से आराम मिलता है। सादीश सुद्द्र पेल zach выглядит लेकिन फिरभी डाक्टर इस समय महिलाओं पो पर दिधा कि आता है। सब्धानियां बरतने की सलाह दी जाती है हिटिंग पैट का इस्तेमाल करते समय ध्यान दें कि पैड ज्यादा गर्म नहीं हो हिटिंग पैड को सीधे तवचा पर ना लगाएं हिटिंग पैड को कपले या तोलिये से रैप करके ही पीठ या कूलों के मान स्पेशों की सिकाई क करें इसका उपयोग एक बार में बीच मिनर से ज्यादा आपको नहीं करने चाहिए हिटिंग पैड का इस्तेमाल पेट के निचले हिस्से पर ना करें इससे अनिसमस्याय होने की संभावना हो जाएगी ज्यादा हिटिंग पैड का आधत आपको नहीं लगाने है पर हां जब दर्द हो कहीं पे तो हिटिंग पैड का इस्तेमाल उपयोग कर सकती है मैं आसा करती हूं यह जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी आप प्लीज इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आपका बहुत भू धन्यवाद थैंक्यों बढ़ सब्सक्राइब करें आपका बहुत थैंक्यों नवाद जक्यों कि पाला नवाद करेंद ए दोगाद से पंद आपका ठाह्माद करें जद आपका बहुत है है कि अध्या है।